आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel legal and social awareness में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या अगर कोई व्यक्ति अपनी पत्नी की उपेक्षा करता है, अपनी पत्नी को मेंटेन करने से मना कर देता है, तो क्या इस बेसिस पर घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत भी गुजारा भत्ता मांगा जा सकता है? आज के इस एपिसोड में इसी के बारे में बातचीत करेंगे। आज देखेंगे कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा जो 125 है, उस 125 और घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत जो मॉनेटरी रिलीफ के रूप में जो maintenance का आदेश पारित किया जाता है, इन दोनों maintenance के आदेश में बेसिक डिफरेंस क्या है। 125 के तहत जो आदेश होता है वो किन ग्राउंड्स के बेसिस पर होता है, और domestic violence के तहत जो maintenance का ऑर्डर होता है वाइफ के लिए वो किस ग्राउंड के तहत होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर आप ने अभी कोर्ट ज्वाइन की है, आप जूनियर एडवोकेट हैं तो भी जानकारी आपके काम आएगी। और अगर आपका मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट हो गया है अपनी वाइफ से, इस तरीके का कोई केस कोर्ट में चल रहा है, तो भी ये video आपको देखना चाहिए। तो साथियों, जुड़े रहे आखिरी तक, देखते हैं कि इस संबंध में कानून क्या कहता है। दोस्तों, मैंने 125 crpc जिसमें maintenance की बात कही गई है, उस पर मैंने डिटेल में video बनाया था और उस समय मैंने बताया था कि अगर कोई व्यक्ति अपनी पत्नी, अपने बच्चों और अपने पेरेंट्स का देखरेख करने से मना कर देता है, उनको नेग्लेक्ट करता है, उनका भरण पोषण नहीं करता और वह लोग अपना भरण पोषण करने में असमर्थ हैं, तो 125 crpc के तहत पत्नी हो या बच्चे हों या माता पिता हों, भरण पोषण का मुकदमा पारिवारिक न्यायालय में दाखिल कर सकते हैं। पूरा डिटेल में मैंने उस video बनाया था कि कौन से बच्चे दाखिल कर सकते हैं, कौन से दाखिल नहीं कर सकते। उसका लिंक भी मैं आई बटन में दे दूंगा। आप डिटेल में अगर 125 के बारे में जानना चाहें तो उस video को देख सकते हैं। अब 2005 में घरेलू हिंसा कानून आ गया, protection of women from domestic violence act, महिलाओं का घरेलू हिंसा से संरक्षण अधिनियम। घरेलू हिंसा में सेक्शन 18 से लेकर सेक्शन 23 तक डिफरेंट टाइप्स की रिलीफ दी गई है। प्रोटेक्शन ऑर्डर की बात कही गई है, monetary relief, residence order, compensation, custody order, ये तमाम ऑर्डर्स की बात कही गई है। हालांकि मैंने DV Act में भी काफ़ी पहले डिटेल में video बनाया था, उसका लिंक भी आई बटन में दे दूंगा। आप पूरी जानकारी अगर चाहते हैं DV Act के बारे में तो उस video को देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको ब्रीफ में बता दूं कि domestic violence में भी मॉनेटरी रिलीफ की बात कही गई और मॉनेटरी रिलीफ के तहत भी अदालतें गुजारा भत्ता का आदेश पारित करती हैं। अब जो बेसिक सवाल था कि 125 में अगर पति अपनी पत्नी की उपेक्षा करता है, नेग्लेक्ट कर देता है, तो वह maintenance मांग सकती है। तो क्या घरेलू हिंसा में भी अगर पति उपेक्षा करता है, नेग्लेक्ट करता है, तो maintenance मांग सकती है कि नहीं मांग सकती? हालांकि domestic violence में ऐसी कोई बात नहीं कही गई। domestic violence में किसी भी रिलीफ को देने के लिए यह ज़रूर कहा गया है कि domestic violence का इंसिडेंट होना चाहिए। मैंने कई वीडियो में इस बात को बताया है। आज एक बहुत ही लेटेस्ट मुंबई हाई कोर्ट के केस के बारे में बात करते हुए मैं आपको समझाता हूं। ये मुंबई हाई कोर्ट का जो केस था, इसमें क्या कहा गया और मुंबई हाई कोर्ट ने किस तरीके की बात कही, क्या Judgement दिया, इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं तो आपको दोनों धाराओं का, जो गुजारे भत्ते के दोनों धाराएं हैं, घरेलू हिंसा और 125 crpc, दोनों का एक बुनियादी फर्क जो है वो समझ में आ जाएगा। दोस्तों, मुंबई हाई कोर्ट एक मामला पहुंचता है मुंबई हाई कोर्ट की औरंगाबाद खंडपीठ के सामने। एक पत्नी अपने पति के विरुद्ध धारा 12 domestic violence के तहत एक कंप्लेंट फाइल करती है। कंप्लेंट फाइल करने के बाद उसमें maintenance की मांग करती है। मजिस्ट्रेट की न्यायालय पूरे ट्रायल के बाद यह पाती है कि जो बातें सबूत के तौर पर न्यायालय में पेश की, पेश की गई, उन बातों का प्लीडिंग में तो कहीं जिक्र था ही नहीं। फाइनली फाइन मजिस्ट्रेट की न्यायालय इस आधार पर कि घरेलू हिंसा घटित होने की कोई भी सबूत न्यायालय में पेश नहीं किए गए, पत्नी द्वारा दाखिल domestic violence की कंप्लेंट को निरस्त कर दिया जाता है। मजिस्ट्रेट के इस आदेश के खिलाफ सेशन कोर्ट में अपील की जाती है। जैसा कि आपको पता है कि section 29 DV Act के तहत सेशन कोर्ट में अपील की जाती है किसी भी ऑर्डर के खिलाफ जो dv Act के तहत होता है। सेशन की न्यायालय यह तो पाती है कि domestic violence से संबंधित कोई भी इंसिडेंट पत्नी के साथ हुई, घरेलू हिंसा की कोई भी घटना की गई, इसका कोई सबूत नहीं है। लेकिन चूंकि पत्नी गुजारा भत्ता 125 के तहत मांग सकती है और पति उसके उपेक्षा किए हुए है, maintenance देने से उसको रिफ्यूज कर रहा, मना कर रहा है, लिहाजा सेशन न्यायालय घरेलू हिंसा की अपील में 125 crpc के तहत maintenance देने का ऑर्डर कर देती है। अब, अब आप समझिए, यहां पे यह भी एक क्वेश्चन है कि क्या घरेलू हिंसा के मुकदमे में 125 के तहत आदेश पारित किया जा सकता है, जैसा कि सेशन कोर्ट ने किया। domestic violence की अपील थी, ऑर्डर कर दिया 125 crpc में। अब इस आदेश के खिलाफ हस्बैंड के द्वारा मुंबई हाई कोर्ट में क्रिमिनल रिवीजन दाखिल किया जाता है। तो देखते हैं कि मुंबई हाई कोर्ट में क्या होता है।
साथियों, ये मामला मुंबई हाईकोर्ट पहुंचता है, क्रिमिनल रिवीजन संख्या दो सौ तैंतीस बटे दो हज़ार अठारह। मुंबई हाईकोर्ट के द्वारा बहुत ही गंभीरता से इस मामले को देखा जाता है और कानून को देखा जाता है और कानून को अच्छे से एनालिसिस करने के बाद मुंबई हाईकोर्ट के बेंच के द्वारा कहा जाता है कि घरेलू हिंसा को साबित करने के लिए परीक्षण और भरण पोषण से इनकार और उपेक्षा दोनों अलग-अलग हैं। domestic violence act के केस में यह साबित किया जाता है कि घरेलू हिंसा हुई कि नहीं, जबकि उपेक्षा, उपेक्षा और maintenance देने से मना करना, इन दोनों को साबित करने के लिए घरेलू हिंसा में कोई प्रावधान नहीं है। यह कहा जाता है कि घरेलू हिंसा अधिनियम में भरण पोषण से इनकार और उपेक्षा का परीक्षण करने के लिए कोई प्रावधान नहीं है। घरेलू हिंसा की अवधारणा स्पेसिफिक है, जैसा कि DV Act में प्रदान किया गया है। इसकी तुलना दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 की अवधारणा से नहीं की जा सकती। यानी जो प्रिंसिपल 125 के लिए होने चाहिए maintenance के का, का ऑर्डर करने के लिए, वो प्रिंसिपल DV Act में नहीं होने चाहिए। ट्रायल कोर्ट के सामने मुद्दा यह नहीं था कि इनकार और उपेक्षा की अवधारणा पर विचार किया जाए। आप समझिए, जो सेशन कोर्ट ने ऑर्डर किया तो मुंबई हाई कोर्ट ने कहा कि सेशन कोर्ट के समक्ष यह मुद्दा नहीं था कि पति ने भरण पोषण देने से इनकार किया, पत्नी की उपेक्षा की कि नहीं, बल्कि यह मुद्दा था कि DV Act में गुजारा भत्ता देने के लिए क्या घरेलू हिंसा घटित की गई कि नहीं घटित की गई, यह विचार करना था ट्रायल कोर्ट का। लिहाजा ये कानून की तमाम बारीकियों को डिस्कस करते हुए मुंबई हाईकोर्ट के बेंच के द्वारा कहा जाता है कि सेशन न्यायालय ने जो घरेलू हिंसा की अपील में 125 crpc के तहत maintenance का आदेश पारित किया, वह क्षेत्राधिकार से बाहर था, जुरिस्डिक्शन से बाहर का मामला था। अदालत ने कहा कि घरेलू हिंसा के मामले में पत्नी को भरण पोषण देना अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश के क्षेत्राधिकार में नहीं था, यानी घरेलू हिंसा की अपील में 125 के तहत maintenance देना यह क्षेत्राधिकार के बाहर था। फाइनली सेशन कोर्ट के आदेश को मुंबई हाई कोर्ट के द्वारा निरस्त कर दिया जाता है और मजिस्ट्रेट के न्यायालय ने जो आदेश किया था domestic violence की कंप्लेंट को खारिज करने का, पत्नी को maintenance देने से मना करने का, उस आदेश को बहाल कर दिया जाता है। तो दोस्तों, यह एक बेहतरीन आदेश है घरेलू हिंसा के बारे में। तमाम उन पीड़ित हस्बैंड्स के पक्ष में यह आदेश है जिनकी पत्नियों के द्वारा घरेलू हिंसा का मुकदमा दाखिल कर दिया गया है। तो दोस्तों, यह थी एक महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में कानून की कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक कानून की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए देखते रहें legal and social awareness.